दुनिया भर में COVID-19 के नई वेरियंट ओमिक्रोन ने चुन्ता बढ़ा दी है बीटा डेल्टा जैसे वेरियंट तेजी से फैल चुके है इस वज़े से भारत समय दुनिया की बड़ी आबादी पहले ही COVID-19 से संक्रमित हो चुकी है ऐसे में अब यह सवाल उखने लगा है कि क्या पहले COVID-19 से ठीक हो चुके लोगों को फिर से संक्रमित होने का खत्रा है जुसको लेकर अब विशुस्वास संगठन ने अपना बयान जारी क्या है हाला कि लोग यहीं उमीद कर रहे थे कि ओमिक्रोन से संक्रमित होने के उन लोगों की संभावना नहीं है जो लोग पहले ही संक्रमित हो चुके हैं लेकिन WHO की राय इससे ठीक उलट है विशुस्वास संगठन ने साफ कहा है कि COVID-19 से पहले ठीक हो चुके लोगों को भी COVID-19 का यह नया वेरियंट ओमिक्रोन दोबारा संक्रमित कर सकता है WHO ने साफ किया है कि यह वेरियंट लोगों की इम्मूनिटी को धोखा देते वे लोगों को संक्रमित कर सकता है वहीं जिनका टीका करन नहीं हुआ था और जिने कई महीनों पहले टीका लगाये गया था यहां उनको भी संक्रमित कर सकता है इसको लेकर विशुस्वास संगठे ने अपनी वेबसाइट पर एक डोटेस जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि जो लोग पहले COVID-19 से ठीक हो चुके हैं उनमें डेल्टा की तुलना में ओमिक्रोन से दुबारा संक्रमित होने की संभावना 3-5 गुना अधिक है में युवाओं को अधिक संक्रमित कर रहा है जिसमें 20-30 साल के युवाज शामिल है ओमिक्रोन शुरू से बड़े शहरों के साथ ही सामाजिक और कारिस थल्थ समारों में जुड़े समुखों में फैर रहा है हाला कि COVID-19 का ये नया वेरियंट के सहस्त धथ तक खतरनाक है इसको लेकर कोई आधिकारिक पुष्टी तो नहीं हुई है लेकिन अधियानों में यही कहा गया है कि अन्य वेरियंट के मुकाबले COVID-19 का यह नया वेरियंट कम खतरनाक है लेकिन फिर भी WHO ने कहा है अपनी रिपोर्ट में इस नय वेरियंट में भी बचाव करने की अपील की जाती है क्योंकि COVID-19 की प्रविर्ती यही रही है कि वो समय के साथ अपने वेरियंट को बदलता है अगर ऐसा हुआ तो म्यूटेशन होगा और यह नया वेरियंट और ज्यादा संक्रामक और घातक हो सकता है हाला कि COVID-19 के इस नय वेरियंट ओमिक्रॉन पर लगतार रीसर्च उज़ारी है इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तके लिए धन्यवाद